Hello guys, welcome back to my channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals, मेरा नाम है निखिल भार्गव। दोस्तों आज का हम फोकस है विष्टुंडक तेल के ऊपर। विष्टुंडक तेल क्या है, इसको क्यों बनाना पड़ा, यानी इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, <laughs> इसके घटक के बारे में, इसकी मात्रा के बारे में, इसके यानी आप इसको कैसे उपयोग कर सकते हैं, किन रोगों में काम आता है, इन सभी के बारे में आज इस व्लॉग में हम बात करने वाले हैं। विष्टुंडक तेल, जैसे आप ये नाम से जान पा रहे हैं, ये तेलम है, तेल है, रोगन है। तो विष्टुंडक तेल के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और ये एक ऐसा तेल है दोस्तों जो सेंस जिस बॉडी में चला गया है उस बॉडी में सेंस वापस लाने की क्षमता विष्टुंडक तेल रखता है। डायबिटिक पेशेंट्स में सबसे ज़्यादा देखा गया है कि उनके बॉडी सेंसलेस हो जाती है। कोई सा भी पार्ट है, यानी अगर वो लंबे समय तक इंजर्ड है या लंबे समय तक किसी चीज़ से सफ़र कर रहे हैं तो कोई सा भी बॉडी पार्ट पे उस उस बॉडी पार्ट से सेंस चला जाता है। ज़रूरी नहीं है शुगर पेशेंट्स हो, बहुत सारे ऐसे केस होते हैं, एक्सीडेंट केस भी हो सकता है, एक्सीडेंट हो गया हो तो उसमें भी हो सकता है। मैंने आपको सबसे पहले इसका उपयोग बता दिया है, यानी ये किन रोगों में काम होता है। सीधी सी बात है, अगर आपकी बॉडी में सेंस चला गया है किसी भी पार्ट में, किसी भी बॉडी पार्ट में अगर उसमें सेंस नहीं रहा है तो आप विष्णु तेल का बेहिचक इस्तेमाल करिए, ये आपको बहुत अच्छे लाभ पहुंचाएगा, काफ़ी सुंदर लाभ है, सुंदर यानी असरदार लाभ है <laughs> मतलब आपको उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं तो उसके घटक के बारे में, सीधा स्ट्रेट बात करेंगे। घटक यानी इसमें कंटेंट्स क्या है, ये किन चीज़ों से बनाया जाता है। अगर आप बनाना चाहते हैं तो इसका मैं व्लॉग प्रोसेसिंग का अलग से बनाऊंगा, तो आप अगर चाहते हैं तो उसको भी नीचे कमेंट्स करिएगा, उसका भी मैं व्लॉग बनाऊंगा। हर एक क्लासिकल कॉम्पोजिशन का एक प्रोसेसिंग व्लॉग बनाएंगे अपन, साथ मिलके बनाएंगे आप लोगों के सपोर्ट के साथ। तो उसमें सबसे पहले डलता है कुचला। कुचला ये आप देख रहे हैं, ये विष होता है दोस्तों, पॉइजन होता है कुचला। उसमें ये कुचला डाला जाता है। फिर डाला जाता है कूट। कूट ये हर्ब होती है दोस्तों, जिसे हम बड़ा अश्वगंधा भी कहते हैं, वो डाला जाता है। सहजने की छाल, सहजना यानी मोरंगा जिसे हम कहते हैं, इंग्लिश में मोरंगा कहते हैं, उसकी छाल डाली जाती है। बहेड़े की जड़ डाली जाती है, बहेड़ा, बहेड़ा सब जानते हैं, त्रिफला में यूज होता है दोस्तों, इसकी जड़ डाली जाती है। फिर डाला जाता है काला धतूरा, काला धतूरे के पत्तों का रस। काला धतूरा आप पिक्चर्स में देख रहे हैं दोस्तों, ये होता है, इसके पत्तों का रस डाला जाता है। फिर डलता है चित्रक के पत्ते, चित्रक एक हर्ब है दोस्तों, वो डलता है। फिर डलता है वर्णा के पत्ते, वर्णा भी एक हर्ब है दोस्तों, औषधि है, इसके पत्ते डलते हैं। फिर डलता है निर्गुंडी, निर्गुंडी के भी इसमें पत्ते डलते हैं, यानी आप पत्ते डालें या पत्तों का रस डालें, वैसे पत्तों का रस डालना इसमें ज़रूरी है।
फिर डालते हैं थूहर के पत्तों का रस। पिक्चर्स में देख रहे हैं ये होता है, उनके पत्तों का रस डाला जाता है। अश्वगंध डाला जाता है, अश्वगंध यानी अश्वगंधा जिसे हम कहते हैं। जयंती यानी अरणी, अरणी का क्वाथ डाला जाता है, अरणी का काढ़ा डलता है। फिर इसमें डलता है लहसुन, लहसुन डाला जाता है। लोबान डलता है, लोबान दोस्तों मैंने आपको बता चुका हूँ, लोबान डलता है। मुलेठी डलती है, सेंधा नमक डलता है, चित्रक मूल, चित्रक के पत्ते डाले दोस्तों आप, चित्रक मूल डलेगा इसमें, जड़ डलेगी। हल्दी, कच्ची हल्दी जो आती है वो डलती है। और डलता है पीपल यानी छोटी पीपल। इसके घटक मैं आपको दोबारा बता देता हूँ दोस्तों। इसमें सबसे डलता है कुचला, कुचला के बाद डलता है दोस्तों सहजनी की छाल, भैड़े की जड़ डलती है, काले धतूरे के पत्तों का रस डलता है, वरणा के पत्ते डलते हैं, चित्रक का पत्ता डलता है, निर्गुंडी के पत्ते डलते हैं, थूहर के पत्ते डलते हैं, अश्वगंधा डलता है, जयंती यानी अरणी का क्वाथ डलता है यानी काढ़ा डलता है, लहसुन डलता है, लोभान डलता है, मुलेठी डलती है, कूठ डलता है, सेंधा नमक, चित्रक मूल, हल्दी और एंड में डलता है पीपल यानी छोटी पीपल जिसे कहते हैं वो डलता है। तो इन सभी के मेल से, इन सभी को अच्छे से प्रोसेस होता है इसका दोस्तों। अलग अलग स्केल पे ये डाले जाते हैं, अलग अलग प्रोसेस से इसको बनाया जाता है विष्णुंदक तेल को। इन सभी के मेल से विष्णुंदक तेल का निर्माण किया जाता है। अब सेंस चला जाना, जैसे मैंने आपको बताया सेंस कैसे चले जाता है। अगर आप किसी जिस जिस बॉडी पार्ट में आपका सेंस चला गया, यानी वो उठ भी नहीं रहा है, वो कुछ उसमें हलचल नहीं हो रही, रिएक्शन नहीं हो रहा है, तो उसमें अगर आप सुई भी चुबाएंगे ना तो भी आपको उसका एहसास नहीं होगा। वो सेंस चला जाने की बात कर रहा हूँ कि अगर आप उस पर मारें, उसको पीटें, उस बॉडी पार्ट को, उसमें आप सुई भी चुबाएं और उसके बाद भी अगर आप उसका महसूस नहीं कर पा रहे उस दर्द को, उस चुभन को अगर आप महसूस नहीं कर पा रहे हैं, तो वो चीज़ वापस लाता है विष्णुंदक तेल। अब बात करते हैं उसको इसका उपयोग, अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो इसका उपयोग कैसे करें। सिंपल बात है दोस्तों, ये ऑयल है, ऑयल है तो आप इसको हल्के हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से मालिश करिएगा दोस्तों, रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा तेज़ रब करने की ज़रूरत नहीं है। हल्के हाथ से अगर इसको आप मालिश करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे और इसके जो असर है वो काफ़ी अचूक है, यानी ये हटता नहीं है, इनक्रेडिबल बेनिफिट्स हैं, यानी आप इसके चमत्कारी असर मानिएगा। पर कंडीशन ये रहता है दोस्तों कि आप इसको लगातार लीजिए, 90 डेज़ लगातार अगर आप लेते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे लाभ मिलेंगे। हल्के हाथ से अप्लाई करना है, ज़्यादा रब नहीं करना है उस पार्ट पे जिस पे आपका सेंस चला गया है। सो दोस्तों, मैंने आपको उसका घटक बताया, यूज़ बताया और रोग बताया किन रोगों में काम आता है। आई होप आप लोगों को पसंद आया हो विष्णु तेल का ये व्लॉग। ये अगर इसके बारे में आपको जानना है, किसी और चीज़ के बारे में, कंटेंट्स के बारे में, घटक के बारे में, तो आप मेरे से डायरेक्ट पूछ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। So that's all for today guys. I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share my channel with your friends. तब तक के लिए बाय।